Hello everyone, welcome to study explosion. आज हम करेंगे सी आई की नेक्स्ट टाइप, यानी कि COMPOUND INTEREST की नेक्स्ट टाइप जो बेस्ड है PRINCIPAL के ऊपर, ठीक है। तो सबसे पहले कल मैंने आपको सिखाया था अमाउंट निकालने का फार्मूला क्या था, PRINCIPAL into one plus rate by hundred की होल पावर टाइम, ठीक है। यहीं से आज हम निकालने जा रहे हैं PRINCIPAL। तो PRINCIPAL निकालेंगे, PRINCIPAL रहेगा अपने घर में, ये पोर्शन अमाउंट के नीचे चला जाएगा, तो ये बन जाएगा amount by one plus R by hundred की होल पावर टी, और यहाँ से पी होगा आपका PRINCIPAL, आर होगा रेट और टी होगा टाइम, ए होगा अमाउंट, ठीक है। तो चलिए चलते हैं अब इसकी एक्सरसाइज पे। देखिए कल मैंने आपको जब बेस करवाया था तो मैंने सभी फार्मूले भी करवाए थे, लेकिन हमने कल एक भी फार्मूले का यूज़ नहीं किया था। तो उम्मीद यही करते हैं कि पूरे चैप्टर में कम से कम जितना कम यूज़ होगा फार्मूले का उतना ही करेंगे, हम टोटली ट्रिक्स से ही करेंगे। देखिए first question, a sum of money invested at ten percent compound interest per annum amounts to R S ten thousand one hundred sixty four in two years interest compounded annually, but was the sum invested. कहते हैं कि एक सम ऑफ मनी, एक पैसा इन्वेस्ट किया जाता है दस परसेंट COMPOUND INTEREST के हिसाब से, ठीक है, और वह पैसा दो साल के बाद कितना हो जाता है, दस हज़ार एक सौ चौंतीस, यानी कि ten thousand one hundred sixty four. But was the sum invested, बताओ जो सम इन्वेस्ट किया था वह कितना था, यानी कि PRINCIPAL हमने निकालना है, ठीक है, और हमें गिवन क्या दिया गया है, अमाउंट। तो देखिए हम ट्रिक से ही करेंगे, परसेंटेज लेकर चलेंगे टेन परसेंट, तो टेन परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी, वन बाय टेन, यानी कि हमारे हिसाब से PRINCIPAL कितना है टेन और इंटरेस्ट कितना है वन। तो PRINCIPAL प्लस इंटरेस्ट करेंगे वह बन जाएगा अमाउंट, और वह कितना बन जाएगा इलेवन, टेन और वन करेंगे इलेवन, इलेवन होगा अमाउंट। अब PRINCIPAL भी हमारे पास है, अमाउंट भी हमारे पास है, ठीक है। PRINCIPAL कितना है टेन और अमाउंट कितना है इलेवन, ठीक है। अब ईयर कितने हैं टू, तो टू ईयर हैं, तो मैंने कल भी आपको पिछली वीडियो में बताया था कि स्क्वायर कर देना, अगर टू ईयर हैं तो स्क्वायर कर देना, थ्री ईयर है तो क्यूब कर देना है। तो टेन का स्क्वायर करेंगे PRINCIPAL बन जाएगा हंड्रेड और अमाउंट बन जाएगा इलेवन का स्क्वायर करेंगे तो वन ट्वेंटी वन। अब अमाउंट हमारे हिसाब से वन ट्वेंटी वन है, but according to question amount कितना है वन जीरो वन सिक्स फोर। तो जहाँ से वन की वैल्यू निकल जाएगी one zero one six four divide by one twenty one, तो one twenty one into eighty four करेंगे तो बन जाएगा ten thousand one hundred sixty four. तो वन की वैल्यू कितनी आ गई एटी फोर। अब निकालना क्या है सम PRINCIPAL, तो PRINCIPAL कितना है हमारे हिसाब से हंड्रेड, तो वन अगर एटी फोर के इक्वल है तो हंड्रेड किसके इक्वल होगा एटी फोर इंटू हंड्रेड, यानी कि एटी फोर हंड्रेड, और एटी फोर हंड्रेड होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी।
इसी क्वेश्चन को अगर फार्मूले से निकालना होता तो देखिए निकालना क्या है, PRINCIPAL। तो PRINCIPAL निकालने के लिए amount divide by one plus R by hundred into T कर देना है, ठीक है। तो अमाउंट दिया है उन्होंने कितना, one zero one six four, और डिवाइड कर देना किसे, वन प्लस आर कितना है, टेन, टेन बाय हंड्रेड, और टाइम कितना है, टू। तो जीरो से जीरो चला जाएगा, तो जहाँ से आपकी वैल्यू जो भी बनेगी आंसर आपका एट फोर जीरो जीरो बन जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप यहाँ से सॉल्व कर लेना, क्योंकि हम करने जा रहे हैं टोटली ट्रिक से, फार्मूले से अगर आप लोग करोगे तो साथ साथ करते जाना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Rahul invested a certain sum for two years at sixty percent per annum compound interest. कहते हैं कि राहुल कुछ पैसा इन्वेस्ट करता है दो सालों के लिए और रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, sixty percent. If at the end of two years he received interest of R S eleven thousand seven hundred. कहते हैं कि दो साल के बाद वह इंटरेस्ट रिसीव करता है, जो पैसा जमा करवाया था उस पर जो इंटरेस्ट बनता है वह बनता है eleven thousand seven hundred. Then how much did he initially invest. तो स्टार्टिंग में उसने किस, कितना पैसा जमा करवाया था वह बताना है, ठीक है। तो देखिए परसेंटेज कितनी है, सिक्सटी परसेंट। तो सिक्सटी परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी, थ्री बाय फाइव। तो हम ये बता सकते हैं PRINCIPAL अगर फाइव है तो इंटरेस्ट कितना है, थ्री, और फाइव और थ्री करेंगे एट, एट होगा अमाउंट। तो जहाँ से हमें PRINCIPAL और अमाउंट मिल गया कितना, PRINCIPAL हमारे हिसाब से फाइव है, अमाउंट हमारे हिसाब से कितना है, एट, ठीक है। अब दो सालों के लिए है तो स्क्वायर कर देंगे, तीन सालों के लिए होगा तो क्यूब होगा, चार सालों के लिए होगा तो फोर का मतलब फोर टाइम होगा, ठीक है। इसी तरह से सो ऑन। तो फाइव का स्क्वायर करेंगे ट्वेंटी फाइव बन जाएगा, एट का स्क्वायर करेंगे सिक्सटी फोर बन जाएगा। तो PRINCIPAL अगर ट्वेंटी फाइव है, अमाउंट सिक्सटी फोर है, तो जहाँ से हम इंटरेस्ट निकाल सकते हैं कितना होगा, sixty four minus twenty five करेंगे तो थर्टी नाइन, ठीक है। अब इंटरेस्ट है हमारे हिसाब से थर्टी नाइन, लेकिन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इंटरेस्ट दिया है one one seven zero zero, तो जहाँ से वन की वैल्यू आ जाएगी one one seven zero zero divide by thirty nine, तो थर्टी नाइन इंटू थ्री करेंगे वन वन सेवन आ जाएगा और दोनों जीरो साथ में आ जाएंगे, ठीक है। तो वन की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री हंड्रेड। अब वन की वैल्यू थ्री हंड्रेड है, निकालना क्या है, सम। तो सम PRINCIPAL कितना है, ट्वेंटी फाइव। तो अगर वन की वैल्यू थ्री हंड्रेड है तो ट्वेंटी फाइव की वैल्यू क्या होगी, three hundred into twenty five करेंगे तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड आ जाएगा। तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ऑप्शन डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। साथ साथ अगर आप फार्मूले से करना चाहते हो तो बिल्कुल साथ साथ आप फार्मूले से करिए और चेक करिए कि क्या जो सर पढ़ा रहे हैं वह आंसर सेम बनता भी है या नहीं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Manish deposit a certain sum of money at five percent rate of interest per annum compounded annually. At the end of three years Manish received a total amount of ninety two thousand six hundred ten. What was the sum of money deposit by Manish? कहते हैं कि मनीष कुछ पैसा डिपॉजिट करवाता है, जमा करवाता है five percent rate of interest के हिसाब से तीन साल के लिए, ठीक है। और मनीष रिसीव करता है तीन साल के बाद जो अमाउंट बनता है वह बनता है ninety two thousand six hundred ten. तो what was the sum of money, बताओ मनीष ने जो सम ऑफ मनी डिपॉजिट करवाई थी वह कितनी थी, यानी कि PRINCIPAL निकालना है, ठीक है। तो देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, फाइव परसेंट, तो फाइव परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी, वन बाई ट्वेंटी। तो हम जहाँ से जे कह सकते हैं PRINCIPAL अगर ट्वेंटी है तो इंटरेस्ट वन है तो अमाउंट कितना होगा, ट्वेंटी प्लस वन करेंगे ट्वेंटी वन होगा हमारे हिसाब से अमाउंट, ठीक है। तो PRINCIPAL है हमारे हिसाब से ट्वेंटी, अमाउंट है हमारे हिसाब से कितना, twenty one. But according to question कितने साल के लिए है, तीन साल के लिए, तो इनका क्यूब कर दीजिए, ठीक है। तो ट्वेंटी का क्यूब करेंगे, twenty into twenty into twenty करेंगे तो एट थाउजेंड आ जाएगा। इसी तरह से ट्वेंटी वन का क्यूब करेंगे तो नाइन टू सिक्स वन आ जाएगा। हमारे पास PRINCIPAL भी आ गया एट थाउजेंड और अमाउंट भी आ गया nine thousand two hundred sixty one. तो यहाँ से हम compound interest भी निकाल सकते हैं। एट थाउजेंड PRINCIPAL है, अमाउंट है nine thousand two hundred sixty one, तो यहाँ से one thousand two hundred sixty one होगा इंटरेस्ट, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या गिवन दिया गया है, अमाउंट गिवन दिया गया है, बट हमारे हिसाब से अमाउंट कितना है नाइन टू सिक्स वन, तो नाइन टू सिक्स वन हमारा हिसाब उनके हिसाब के बराबर हो जाएगा nine two six one zero, तो जहाँ से ये कट जाएगा किससे, टेन से, तो वन की वैल्यू कि-, किसके इक्वल आ गई, टेन। अब वन की वैल्यू हमने टेन निकाली है, निकालना है हमने PRINCIPAL, तो PRINCIPAL हमारे हिसाब से कितना था एट थाउजेंड, अगर वन की वैल्यू टेन है तो एट थाउजेंड की वैल्यू क्या होगी, ये होगी एट थाउजेंड इंटू टेन यानी कि एट्टी थाउजेंड। एट्टी थाउजेंड होगा इस क्वेश्चन का right answer, option B. Next question देखिए, a sum of money when invested at ten percent compound interest per annum amount to R S one thousand eight hundred fifteen after two years. कहते हैं कि एक सम ऑफ मनी है जो दस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे जमा करवाई जाती है और वह दो साल के बाद कितनी अमाउंट कितना बन जाता है। अब ये अमाउंट क्या होगा याद रखना, जो मनी हम जमा करवाते हैं उसको PRINCIPAL कहते हैं, उसी को सम कहते हैं, और उस पे जो compound interest लगता है वह इंटरेस्ट होगा। तो इन दोनों को मि-, मिलाकर जो पैसा निकलाया जाता है, निकलवाया जाता है, उसको अमाउंट कहते हैं, ठीक है। तो अमाउंट का मतलब क्या हुआ, PRINCIPAL प्लस सी आई। तो वह दो साल के बाद बन जाती है वन थाउजेंड एट हंड्रेड फिफ्टीन। तो what is the original sum that was invested in the beginning, बताओ जो स्टार्टिंग में पैसा जमा करवाया जाता है वह कितना। तो हमेशा याद रखना जो पैसा जमा करवाया जाता है वह PRINCIPAL होता है, ठीक है। तो हमने PRINCIPAL निकालना है। अब ten percent rate of interest है तो टेन परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी, वन बाय टेन, यानी कि हमारे हिसाब से PRINCIPAL टेन होगा, compound interest उस पर इंटरेस्ट मिलेगा वन का, और अमाउंट कितना बन जाएगा इलेवन।
हमारे हिसाब से PRINCIPAL आ गया टेन, अमाउंट आ गया इलेवन। अब बात है दो साल की, दो साल की बात है तो इनकी पावर स्क्वायर में हो जाएगी, ठीक है। तो टेन का स्क्वायर करेंगे हंड्रेड आ जाएगा और इलेवन का स्क्वायर वन ट्वेंटी वन, यानी कि हमारे हिसाब से PRINCIPAL हंड्रेड है और अमाउंट है one twenty one. According to question amount कितना है वन थाउजेंड एट हंड्रेड फिफ्टीन, तो हमारा हिसाब वन ट्वेंटी वन उनके हिसाब के इक्वल हो जाएगा कितना वन एट वन फाइव, ठीक है। तो जहाँ से निकालना क्या है हमने सम, तो जहाँ से वन की वैल्यू आ जाएगी one eight one five divide by one twenty one, और निकालना है हमने PRINCIPAL, तो PRINCIPAL हमारे हिसाब से हंड्रेड है, तो जहाँ से हंड्रेड की वैल्यू निकालनी होगी तो ये बन जाएगी मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। तो वन एट वन फाइव को डिवाइड करेंगे वन ट्वेंटी वन से, तो कट जाएगा ये फिफ्टीन से, fifteen into one twenty one करेंगे तो बन जाएगा वन एट वन फाइव, तो फिफ्टीन इंटू हंड्रेड होगा, बन जाएगा फिफ्टीन हंड्रेड। तो PRINCIPAL कितना आ गया फिफ्टीन हंड्रेड, फिफ्टीन हंड्रेड होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the present worth of R S three three eight due in two years at four percent per annum compound interest is. कहते हैं कि जो प्रेजेंट वर्थ है, अभी का जो पैसा है, मतलब प्रेजेंट पैसा बना है दो सालों में चार परसेंट के हिसाब से वह थ्री थ्री एट है। तो बताओ जहाँ पे PRINCIPAL बताना है, ठीक है। तो देखिए फोर परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी वन बाय ट्वेंटी फाइव, यानी कि PRINCIPAL ट्वेंटी फाइव है तो इंटरेस्ट वन का है, तो अमाउंट कितना होगा ट्वेंटी सिक्स। तो हम जहाँ से PRINCIPAL और अमाउंट लिख सकते हैं, PRINCIPAL है ट्वेंटी फाइव, अमाउंट है ट्वेंटी सिक्स। अब बात है दो सालों की, तो ये स्क्वायर में बदल जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर करेंगे सिक्स टू फाइव आ जाएगा, ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो सिक्स सेवन सिक्स आ जाएगा, ठीक है। अमाउंट उन्होंने दिया है कितना थ्री थ्री एट, लेकिन हमारे हिसाब से अमाउंट कितना है सिक्स सेवन सिक्स, तो हमारा हिसाब उनके हिसाब के बराबर हो जाएगा थ्री थ्री एट के। तो जहाँ से वन की वैल्यू निकालेंगे three three eight divide by six seven six, तो जब टू से कट जाएगा वन की वैल्यू आ जाएगी वन बाय टू, लेकिन हमने निकालना है PRINCIPAL, PRINCIPAL वैल्यू हमारे हिसाब से कितनी है सिक्स टू फाइव, तो सिक्स टू फाइव की वैल्यू क्या होगी one by two into six two five, तो सिक्स टू फाइव का हाफ कितना होगा three one two point five, तो PRINCIPAL कितना होगा three hundred twelve point five, option D होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, on what sum will the compound interest at the rate of twelve one by two percent per annum for two years compounded annually be six eight zero zero. कहते हैं कि बताओ वह कितना सम होगा जिसका इंटरेस्ट दो सालों में ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट जो है वह बन जाता है सिक्सटी एट हंड्रेड, तो वह PRINCIPAL क्या होगा, ठीक है। तो देखिए ट्वेल्व वन बाय टू की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी वन बाय एट, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं हमारे हिसाब से PRINCIPAL 8 है तो COMPOUND INTEREST कितना है 1, तो PRINCIPAL प्लस INTEREST करेंगे तो वह बन जाएगा अमाउंट और वह बन जाएगा 9, ठीक है। तो PRINCIPAL और अमाउंट क्या आ गया 8 और 9। अब ईयर कितने हैं 2, तो 2 है तो इनका स्क्वायर कर देंगे, तो हमारे हिसाब से PRINCIPAL आ जाएगा 64 और अमाउंट आ जाएगा 81 और INTEREST कितना आ जाएगा, इन दोनों का डिफरेंस होगा 17, ठीक है। हमारे हिसाब से INTEREST आ गया 17, but according to question INTEREST कितना है 6800। तो जहाँ से 1 की वैल्यू निकालेंगे तो 17 इंटू फोर करेंगे 68, तो 400 से करेंगे 6800, तो 1 की वैल्यू कितनी आ गई 400। अब 1 की वैल्यू है 400, निकालना है PRINCIPAL जो हमारे हिसाब से कितना है 64, तो 64 की वैल्यू क्या होगी 400 इंटू 64। तो आप सिंपल 64 इंटू 4 कर लीजिए, वो बन जाएगा 256 और दोनों जीरो साथ में लगा दीजिए, यही होगा आपका राइट आंसर, ठीक है। ऑप्शन डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the money invested for 2 years which is to be compounded annually at the rate of 20% per annum at maturity it becomes 324, but was the initial amount invested. कहते हैं कि 2 साल में 20% रेट ऑफ INTEREST के हिसाब से कोई मनी 324 बन जाती है 2 साल के बाद, तो बताओ वह पैसा कितना जमा करवाया था, इन्वेस्ट कितना, यानी कि PRINCIPAL निकालना है, ठीक है। तो देखिए 20%, तो 20% की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी 1/5, यानी कि PRINCIPAL अगर 5 है, INTEREST 1 है, तो अमाउंट कितना होगा, अमाउंट होगा फाइव प्लस वन सिक्स, ठीक है। तो PRINCIPAL और अमाउंट हमारे पास आ गया कितना, 5 और 6, ईयर है 2, तो इनका स्क्वायर कर देंगे तो PRINCIPAL बन जाएगा 25 और अमाउंट बन जाएगा 36, ठीक है। हमारे हिसाब से अमाउंट बन गया 36, but according to question amount दिया है कितना 324। तो जहाँ से 1 की वैल्यू निकाल लेंगे, बन जाएगी 324 बाय 36, तो 36 इंटू 9 करेंगे 324 बन जाएगा, 1 की वैल्यू आ गई 9। अब 1 की वैल्यू इक्वल है 9 के, तो हमने बताना है PRINCIPAL जो हमारे हिसाब से है 25, तो 1 की वैल्यू अगर नाइन, नाइन है तो 25 की वैल्यू क्या होगी 9 इंटू 25, तो ये बन जाएगा 225, 225 होगा इस क्वेश्चन का right answer, option D. Next question देखिए, a fixed amount becomes R S 7200 in 2 years at a compound interest rate of 20% per annum, find the principal amount. कहते हैं कि एक अमाउंट है जो 2 साल में 7200 बन जाता है 20% रेट ऑफ INTEREST के हिसाब से, तो बताओ PRINCIPAL अमाउंट यानी कि जो पैसा इन्वेस्ट किया गया था वह कितना था, तो PRINCIPAL निकालना है, ठीक है। तो रेट ऑफ INTEREST कितना है 20%, तो सेम 20% की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी 1/5, यानी कि 5 होगा PRINCIPAL, INTEREST होगा 1 और अमाउंट कितना बन जाएगा 6, तो जहाँ से PRINCIPAL और अमाउंट, PRINCIPAL है फाइव, अमाउंट है सिक्स, साल है दो, यानी कि स्क्वायर आ जाएगा। तो जब बन जाएगा PRINCIPAL ट्वेंटी फाइव, अमाउंट बन जाएगा थर्टी सिक्स। अब अमाउंट उन्होंने दिया है सेवेंटी टू हंड्रेड, लेकिन हमारे हिसाब से अमाउंट है थर्टी सिक्स, तो हमारा हिसाब उनके हिसाब के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो जहाँ से वन की वैल्यू निकाल लेंगे, वन की वैल्यू होगी seven two zero zero divide by thirty six, तो थर्टी सिक्स इंटू टू करेंगे सेवेंटी टू और दोनों जीरो साथ में, वन की वैल्यू कितनी आ गई टू हंड्रेड। अब वन की वैल्यू आ गई टू हंड्रेड, निकालना क्या है PRINCIPAL जो कितना है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव की वैल्यू क्या होगी two hundred into twenty five. तो आप simple twenty five into two कर लीजिए, सिर्फ वो बन जाएगा फिफ्टी, और ये दोनों जीरो साथ में लगा दीजिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा five thousand, option D. Next question देखिए, calculate the PRINCIPAL, PRINCIPAL calculate करना है। If an amount of R S, amount कितना है four four one, is received on compound interest at the rate of five percent rate of interest है per annum after two year. कहते हैं कि दो साल के बाद पाँच परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से जो PRINCIPAL अमाउंट है वह बन जाता है फोर हंड्रेड फोर्टी वन। तो बताओ PRINCIPAL अमाउंट क्या होगा। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट है फाइव परसेंट, तो फाइव परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होगी वन बाय ट्वेंटी, यानी कि PRINCIPAL अगर ट्वेंटी है तो compound interest कितना है वन, तो अमाउंट जहाँ से कितना बन जाएगा ट्वेंटी वन, ठीक है। तो PRINCIPAL है ट्वेंटी, अमाउंट है ट्वेंटी वन, तो बात कितनी है दो साल की, ठीक है। तो टू ईयर है तो स्क्वायर आ जाएगा, तो ट्वेंटी का स्क्वायर करेंगे फोर हंड्रेड बन जाएगा, ट्वेंटी वन का स्क्वायर करेंगे फोर फोर वन बन जाएगा। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अमाउंट दिया है फोर फोर वन, लेकिन हमारे हिसाब से कितना है फोर फोर वन ही, ठीक है। तो हमारा हिसाब उनके हिसाब के बराबर आ जाएगा। अगर अमाउंट फोर फोर वन है तो यहाँ से वन की वैल्यू वन आ जाएगी। तो पूछा गया है PRINCIPAL, PRINCIPAL कितना है फोर हंड्रेड, अगर वन की वैल्यू वन है तो फोर हंड्रेड की वैल्यू भी फोर हंड्रेड ही होगी, तो फोर हंड्रेड होगा PRINCIPAL, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a sum was invested for three years on compound interest at six percent, twelve percent and eighteen percent in first, second and third year respectively. कहते हैं कि तीन साल के लिए पैसा इन्वेस्ट किया जाता है, पहले पहले साल जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वह सिक्स परसेंट है, second twelve percent and third eighteen percent. The sum amount to R S, जो पैसा इन्वेस्ट किया जाता है वह अमाउंट में बदल जाता है तीन साल के बाद कितना ट्वेंटी थाउजेंड में। फाइंड द PRINCIPAL अमाउंट. तो अब हम इसे फार्मूले से निकालेंगे। देखिए अमाउंट का फार्मूला क्या था, PRINCIPAL into one plus R one यानी कि rate one by hundred, one plus R two by hundred, one plus R three by hundred, ठीक है। तो जहाँ से अमाउंट उन्होंने दिया है कितना twenty thousand, twenty thousand equal to PRINCIPAL into one plus R, R first कितना है सिक्स परसेंट, तो जो बन जाएगा one plus six by hundred, इसी तरह से one plus twelve by hundred, इसी तरह से one plus eighteen by hundred, ठीक है। तो देखिए सिक्स थ्री से जाएगा और जो फिफ्टी से जाएगा सेम, ये थ्री इंटू फोर होगा, ये ट्वेंटी फाइव इंटू फोर होगा, ये नाइन इंटू टू होगा और ये फिफ्टी इंटू टू होगा। तो जहाँ से वैल्यू बन जाएगी P into fifty into one fifty plus three, fifty three by fifty into twenty five और three twenty eight by twenty five into fifty nine by fifty, ठीक है। और ये किसके इक्वल होगा, अमाउंट के। अब हमने निकालना है PRINCIPAL, तो ये सारी वैल्यू अमाउंट के साथ रेसिप्रोकल में मल्टीप्लाई हो जाएगी, ठीक है। तो ये बन जाएगा twenty thousand into fifty by fifty three into twenty five by twenty eight into fifty by fifty nine. तो इन सबको कट कर के जो आंसर बनेगा वह बनेगा one four two seven six point five eight. Option A होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अब कोशिश करना आप इसको ट्रिक से निकालने की, ठीक है। पहले सिक्स परसेंट को ले लेना, फिर ट्वेल्व परसेंट को, फिर एटीन परसेंट को, ठीक है। वहाँ से आपका PRINCIPAL और अमाउंट निकल जाएगा। हमारा अमाउंट इनके अमाउंट के बराबर होगा, वहाँ से PRINCIPAL को भी बराबर कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the principal amount which earns R S one fifty four as a compound interest for the second year. कहते हैं कि PRINCIPAL अमाउंट बताओ, यानी कि PRINCIPAL बताओ कितना होगा जिसका इंटरेस्ट सेकंड ईयर का बनता है one fifty four, ten percent के हिसाब से, ठीक है। तो देखिए टू ईयर है जहाँ पे, फर्स्ट एंड सेकंड, ठीक है। तो सेकंड ईयर का जो इंटरेस्ट है वह बन रहा है one fifty four, ten percent के हिसाब से। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि अगर इंटरेस्ट फर्स्ट ईयर वन फोर्टी होगा तो सेकंड ईयर भी वन फोर्टी तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन इस वन फोर्टी का भी टेन परसेंट फोर्टीन मिलेगा, तो ये बन जाएगा वन फिफ्टी फोर, बिल्कुल सही, ठीक है। तो अब हम ये कह सकते हैं कि सेकंड ईयर का इंटरेस्ट वन फिफ्टी फोर है और फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट वन फोर्टी है, और वन फोर्टी जो इंटरेस्ट मिला है वह कितने पे मिला है, टेन परसेंट पे मिला है। तो किसका टेन परसेंट करेंगे, वन फोर्टी। तो किसी का टेन परसेंट निकालना हो तो एक जीरो हटा दो, बट एक जीरो हटा के जो बन रहा है वन फोर्टी, इसका मतलब वहाँ पे दो जीरो होंगे। तो टेन परसेंट फोर्टीन हंड्रेड का टेन परसेंट निकालेंगे तो वो वन फोर्टी होगा, तो फोर्टीन हंड्रेड होगा PRINCIPAL। उम्मीद चाहता हूँ कि आपको ये ट्रिक समझ आ गई हो अच्छे से, और इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a sum of money becomes R S forty five hundred after two years. कहते हैं कि एक सम ऑफ मनी है, पैसा है, PRINCIPAL है, जो दो सालों के बाद बदल जाता है फोर्टी फाइव हंड्रेड में, and R S six thousand seven hundred fifty after four years, और चार सालों के बाद वह बदल जाता है छः हज़ार सात सौ पचास में। फाइंड द सम, तो बताओ वो सम क्या होगा, ठीक है। तो देखिए एक अमाउंट, अमाउंट का फार्मूला क्या है, P into one plus R by hundred into T, ठीक है। तो जहाँ से अमाउंट, पहला अमाउंट बन जाता है कितना, फोर फाइव जीरो जीरो, और PRINCIPAL हमने निकालना है और ये बन जाएगा one plus R by hundred, और टाइम पहला कितना है, टू, ठीक है। इसी तरह से सेकंड क्या बनता है, amount six seven five zero equal to PRINCIPAL into one plus R by hundred, और सेकंड का टाइम कितना है, फोर। जहाँ से ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन बन गई, ये आपकी सेकंड इक्वेशन बन गई। तो dividing second by one, second को हम डिवाइड करेंगे वन से तो सेकंड बन जाएगी सिक्स सेवन फाइव जीरो ऊपर, और इसे डिवाइड करेंगे वन से तो फोर फाइव जीरो जीरो आ जाएगा, equal to P into one plus R by hundred into four, और डिवाइड होगा P into one plus R by hundred का स्क्वायर, ठीक है। तो देखिए अब ये जीरो से जीरो चला जाएगा और ये पी से पी चला जाएगा, टू से टू टाइम चला जाएगा, ठीक है। और जहाँ से आपका सेवेंटी फाइव इंटू सिक्स करेंगे फोर फिफ्टी होगा, सेवेंटी फाइव इंटू नाइन करेंगे तो सिक्स सेवन फाइव होगा, ये थ्री इंटू टू से चला जाएगा, ये थ्री इंटू थ्री से चला जाएगा, ठीक है। तो आपकी जहाँ पे वैल्यू क्या बची, थ्री बाय टू, और ये किसके इक्वल होगा, one plus R by hundred की होल पावर टू, ठीक है। तो इस वैल्यू को फर्स्ट में पुट कर लीजिए, ठीक है। फर्स्ट क्या है, four five zero zero equal to P into one plus R by hundred का होल स्क्वायर, और ये किसकी, इसकी वैल्यू क्या आ गई, थ्री बाई टू, तो जहाँ पे ये बन जाएगा थ्री बाई टू। अब हमने निकालना है PRINCIPAL, तो ये बन जाएगा four five zero zero, three by two left side जाएगा तो ये बच जाएगा टू बाई थ्री में बदल जाएगा, ठीक है। तो देखिए थ्री इंटू फिफ्टीन हंड्रेड से कट जाएगा, तो फिफ्टीन हंड्रेड इंटू टू करेंगे ये बन जाएगा थ्री थाउजेंड। तो PRINCIPAL वैल्यू कितनी आ गई, थ्री थाउजेंड। ऑप्शन बी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे आपको, ठीक है। Thank you class.